वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर दोस्त आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपके प्यार की वजह से ही ये सब वीडियो बन रहे हैं। लाइक और कमेंट तो ज़रूर करके बताइए कि वीडियो कैसा लगता है, कोई कमी रह गई हो तो वो भी प्लीज़ बताइए। खम्मा घणी आपको, राम राम सा, कैसे हैं आप सब? मैं Rajasthani Reaction में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। मुझे आ, मेरा एक फ्रेंड है, मुंबई में ही है, सचिन। नहीं ये वाला नहीं, नहीं नहीं ये वाला भी नहीं, अरे अरे भाई ये तो गए, ये वाले भी नहीं सचिन, ये वाले भी नहीं। आ, मेरा एक फ्रेंड है, उसने मुझे कहा सबसे पहले धर्मवीर का ट्रेलर देखना और उस पर रिएक्शन देना, तो उसकी बात तो मना कर ही नहीं सकते खैर। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे मैं मराठी मूवीज़ के रिएक्शन देता गया, मुझे कई कई लोगों ने कहा कि इसके इसका ट्रेलर देखना, आप ज़रूर देखना, इसका ट्रेलर ज़रूर देखना। तो चलिए मैं ट्रेलर देख रहा हूँ पहली बार। लेकिन जो धर्मवीर है लेट AnandDighe जी, उनके बारे में मैं पढ़ चुका हूँ, गूगल कर चुका हूँ, तो मुझे पृष्ठभूमि तो पूरी तरह से मेरी क्लियर है। और एक चीज़ यार, इस मूवी का एक सॉन्ग है गुरु पूर्णिमा, वो मैंने देखा। मैं जब इसका ट्रेलर निकाल रहा था तो मुझे वो गाना सजेशन में आया, तो मैंने कहा गाना देख लेते हैं, क्योंकि गाने का रिव्यू करते नहीं कॉपीराइट आ जाता है। उस गाने ने एक्चुअली रुला दिया। मतलब मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि मैं थोड़ा हार्ड बन के रहूँ, थोड़ा you know stone hearted बन के रहूँ, थोड़ा रूड बन के रहूँ, लेकिन इमोशन तो इमोशन है यार। और ये मूवी और ये गाना देख के तो बांध टूट गया। खैर शुरू करते हैं। श्री गणेश।
यतो धर्मस्ततो जया. जिथे धर्म तिथे विजय. माणूस जपणे इतका मोठा धर्म नाही.
सोसायटीमध्ये कोणीतरी हट्टाकट्टा मावळा उभा आहे मराठी माणसाच्या रक्षणासाठी.
हिंदू असणं गुन्हा झालाय. बहुसंख्य होत पण एकसंध नाही. तुम्ही एक मारलात, आम्ही दहा.
यार ये तो मतलब जो बात है ना, ये मुझे हमेशा क, क, कचोटती है। ये
एक मारलात, आम्ही दहा मारू. तुम्ही दहा मारलेत, आम्ही शंभर मारू.
जय शिवाजी।
ठाण्यात दरबार भरतो म्हणे तुमचा.
प्रति न्यायालय
म्हणजे न्यायालयात ठरलेले निकाल इकडे येऊन बदलता.
तुझं कोर्ट आहे ना ते पुरावे सादर करा असं सांगतं. माझं कोर्ट आहे ना ते पुरावे जिथे आहेत तिथून शोधून आणतं.
सामर्थ्य शक्तीचा पार तळावपाळीपासून उभी आहे रांगेत. बहिणींची किंमत असेल तर येईल बाहेर.
फक्त रक्ताची आहेस ना म्हणून आत न्यायला आलोय, पण तू मला राखी बांधणार हिच्या नंतरच.
आनंद दिघे म्हणजे काय देव आहे? साहेबांच्या एका चिठ्ठीमुळे ज्यांची आयुष्य बदलली ना त्या गरीब कुटुंबांना जाऊन विचारा त्यांची देवाची व्याख्या काय आहे.
गरजवंताला धर्म जात काही नसते. डोक्यावर टोपी घालून फिरणारा नाही, डोक्यात जिहाद घेऊन जगणारा मुसलमान आपला शत्रू आहे. बाकी सगळे आपलेच.
मैंने जो कुछ पढ़ा था नेट पर उसके हिसाब से ये प्रोमो बिल्कुल सटीक है। प्रोमो ये शायद आज से 20 साल पहले का है, क्योंकि मैंने सुना है कि इनकी इनको गए हुए 20 साल हो चुके हैं, तो ये समझ में आता है कि ये आज से 20 साल पहले की जब मोबाइल भी नहीं हुआ करते थे, जब इतनी लग्जरी कारें भी नहीं हुआ करती थी, तब की ये मूवी है। और इसमें प्रकाश ओक हैं जो एक्टर हैं इसके। और मैं आपको दिखाऊं कि असली जो आनंद दिघे जी थे वो ऐसे दिखते थे, प्रकाश ओक बिना दाढ़ी के ऐसे दिखते हैं, और प्रकाश ओक जब आनंद दिघे बने हैं यानी कि धर्मवीर बने हैं तो ऐसे दिखते हैं। मतलब क्या ट्रांसफॉर्मेशन है यार, अल्टीमेट लेवल पे। जो ये बॉलीवुड के हीरो हीरोइन करते हैं मेथड एक्टिंग, मेथड एक्टिंग, ये क्या है? बहुत सही। प्रकाश ओक जी जो है, अच्छा इस मूवी के जो डायरेक्टर है वो है प्रवीण तारडे, और प्रवीण तारडे हमको किसमें दिखे थे? आ, सर सेनापति हंबीर राव में। मतलब क्या सारा टैलेंट क्या मराठी मूवीज में आ गया क्या यार, है? गजब है, वेरी नाइस। इस मूवी के बारे में मैंने जब पढ़ना शुरू किया और जब मैंने ट्रेलर अब देखा है तो मेरे दिमाग में एक जो बात आती है जो मैंने कई जगह सुनी भी है कि भगवान राम ने महल छोड़ा, सारे ऐशो आराम छोड़े, परिवार छोड़ा, पिता छोड़ी, माँ, तीन तीन माएँ छोड़ी, भाइयों का सुख छोड़ा, धनुष नहीं छोड़ा, बाण नहीं छोड़े। महाभारत में भी बांसुरी वाले ने शांति की कोशिश नहीं छोड़ी, लेकिन जब अति हो गई, जब अति हो गई तो फिर बांसुरी वाले के भी हाथ में कुछ नहीं था, फिर तो तलवार उठनी ही थी, फिर तो धनुष उठने ही थे, फिर तो गदाएं उठनी ही थी, और फिर तो महाभारत होनी ही थी। यही बात इस ट्रेलर में भी थी। असली वाले आनंद दिघे जी ने कही थी नहीं कही थी मुझे नहीं पता, लेकिन ट्रेलर में है तुम एक मारोगे मैं चार मारूंगा, तुम चार मारोगे मैं दस मारूंगा, तुम दस मारोगे मैं सौ मारूंगा, ऐसा कुछ है इसमें। तो जवाब तो दोस्त देना पड़ेगा, अधर्म के खिलाफ जवाब तो देना पड़ेगा, क्योंकि ठीक है, हिंसा के खिलाफ तो सभी हैं, सब हिंसा के खिलाफ हैं, लेकिन आप जंगल में जब आपके सामने शेर आ जाए तो आप हाथ जोड़ के तो खड़े नहीं हो सकते ना कि हे शेर जी मुझे छोड़ दीजिए, मैं चरखा चलाऊंगा, तो आप डर के भाग जाओगे। भगत सिंह तो जरूरी है दोस्त। अच्छा आप सोचो कि महाराणा प्रताप और छत्रपति शिवाजी महाराज अगर मुगलों से आए, जो भी इन्वेडर्स आए थे, उनसे शांति की बात करते तो शांति रह पाती? नहीं रह पाती। जो हमारे बुजुर्ग थे, जो 500 साल पहले हुए, जो 1000 साल पहले हुए, वो कुछ तो सोच के मरने मिटने चले गए होंगे ना। इसीलिए आनंद दिघे जी भी इसीलिए इन सब चीज़ों की बात कर रहे थे इस ट्रेलर में। जो लेट आनंद दिघे जी थे उनको सब धर्म सब धर्मवीर कहते थे और वो बेसिकली कोट लगाते थे, अपना पैरेलल अपना <laughs> कोट चलाते थे और लोगों में वो इतने अंदर तक घुस गए थे। मेरा मानना है कि अगर आपने किसी का दिल जीत लिया तो फिर आपने सब कुछ जीत लिया, फिर सब कुछ आपका है उसका। और मैंने तो ये भी पढ़ा है कि अभी जब इनकी पुण्यतिथि आती है, जब इनकी आ, आ, वो आती है डेथ एनिवर्सरी जब आती है, तो लोग जमा होते हैं, इनको याद करते हैं, भगवान के बराबर मानते थे क्योंकि ये काफ़ी लोगों के काम आते थे। वही बात दिल में जगह बना ली। तो अब जो मैं सॉन्ग की बात करने वाला हूँ, क्या बोलूँ मैं उस सॉन्ग के बारे में, मैं लिटरली मतलब ऐसा यहाँ तक आ गया था कि अब फूट पड़ेगा। वो तो इस स्टूडियो में मैं अकेला हूँ तो मैं रो भी सकता हूँ, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मुझे ऐसा लगा वो गाना देख के कि पूरी मूवी एक तरफ और सारे इमोशन उस सॉन्ग के अंदर है। धर्मवीर बाला साहब को हृदय से गुरु मानते हैं और जो दिल से मान लिया सब कुछ मान लिया। उसमें कहते हैं कौन है दाढ़ी वाले तुम्हारे साथ, वहां पे तुम्हारे साथ दाढ़ी वाले होते हैं कि साहब ये थाने का भविष्य है। क्या क्या बड़ी अरे यार, पैर धो रहे हैं उनके, उनको फूल चढ़ा रहे हैं, पीले फूल चढ़ा रहे हैं। गुरु पूर्णिमा के दिन पीले फूल चढ़ते हैं, पीले चावल खाए जाते हैं, तिलक कर रहे हैं पैरों में, अरे चंदन घिस रहे हैं। मतलब बाला साहब भी लास्ट में वो शुरू में तो कहते हैं क्या कर रहा है, और उसके बाद वो खुद उसको उनको आशीर्वाद देते हैं। फिर आता है एक सीन जब उनके जो दरवाजे पे जो खड़े हैं उनके फॉलोअर्स, वो आनंद दिघे जी को कहते हैं कि, धर्मवीर को कहते हैं कि भाई तुमची गुरु पूर्णिमा आली, हमारा क्या। तो फिर वो उनको नदी में ले जाते हैं। और उसके बाद ये ये वाला सीन देखिए, ये वाला सीन, कितने इमोशन, कितने इमोशन हैं यार इस सीन में, मतलब आप शब्दों में तो बयां नहीं कर सकते। सबसे बड़ी चीज म्यूजिक बहुत शानदार, एक्टिंग अव्वल नंबर। आज भी ऐसे नेता तो नहीं करूं कहूंगा मैं इनको, ग्राउंड लीडर की हमें बहुत जरूरत है, बहुत जरूरत है हमें ऐसे ग्राउंड लीडर्स की। अब आप मुझे ये बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, धर्मवीर के लिए मेरा जो रिएक्शन था वो आपको कैसा लगा, सच सच बताना कमेंट में लिख के। इस वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना, जो शुरू में कहा था आपका सपोर्ट चाहिए।